क्लॉस D प्रमाणे इल्लिगालिटी इन कॉम्पोजिशन अफ आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल ट्रिब्यूनल नी अपोइंटमेंट माद जो कोई इल्लिगालिटी रही गई होई तो एना पूरावार रजू करे थी एनो एवर्रिफ्यूस थाई शके छे अने क्लॉस E प्रमाण ज्यारे एवो कोईपन एवर्ड के जे बंधन कारकत नथी ए फरेन एवर्ड अध न होई तो ए रिफ्यूस थाई शके केवी रिते फर एक्जाम्पल धारों के एवर्ड ए भारत बहारनी टेरिटरी माथी आपफ़ामा आवेलो छे परन्तु ए टेरिटरी इस गवन्ड तो ए जग्यानों एवर्ड अज फरेन एवर्ड नथी तो एवा संजोगों मा ए एवर्ड बाइंडिंग रहतो नथी अने छेली प्रोवीजन रिलेटिंग टू इंटरनेशनल कमर्शल आर्बिटरेशन के कार्ट पोते क्लोज ए प्रमाणे एवो जणावे के जे डिफ्रें एवर्ड ने रिफ्यूज करी शके चे अदालत अने enforcement of award against public policy जो एवा एवर्ड नू enforcement पब्लीक पोलीसी duplicळ नू होई तो ए संजोगों मा ए तमाम एवर्ड ने अदालत रिफ्यूज करी शके चे ए एवर्ड आपती वखते करप्शन करवां मा आवे लू होई ब्राइब आपफ़मा आवेली होई एवु साबित्मतु होई तो एवा संजोगों मा आदालत द्वारा आफोरेन एवोर्ड ने रिफ्यूज करी शकाई छे। जारे एवा आदालत नी डिकरी बने छे एस पर सेक्शन 49 अने त्यार बाद एन्हों पालन करवू फरज्यात बने छे। आपने आ काईदानी प्रोवीजन समझ वामा मैं तमने थोड़ीक पाल हेल्प करी होई तो थैंक्यू वेरी मच फोर यूर् यूर्बूचिए ज्यूर्पाइए लगर प्रोवीजन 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 आपकोफ लगर थैंक्यू तैंक्यू अज्यू थैंक्यू श्यू선ट्स